अनाथ आश्रम चलाया हूँ, सरकार उसमें भी करीब तीन करोड़ घूंट के बैठ गई है, आज भी चलता है। तीसरी मांग मेरी थी कि कलाकारों को कम से कम साढ़े चार हज़ार रुपया महीना पेंशन भत्ता, उसमें चाहे गाने वाला हो, बजाने वाला हो, लेखनी करने वाला हो, मने संगीत क्षेत्र।
तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सत्यानंद स्वामी, आप देख रहे हैं Satyaa Express, एक कदम प्रतिभाओं की खोज। प्रतिभाओं की खोज करते करते आज मैं पहुंच चुका हूं जिला आजमगढ़ की धरती पर। हमारे साथ मौजूद हैं एक बहुत ही मशहूर कलाकार जिनके पूरी दुनिया फैन है। इनकी बातों को, विचारों को रखती जिस माध्यम से आप रखते हैं, इनकी हर बात की कायल है। तो आइए हम ज़्यादा देर न करते हुए सबसे पहले इनसे सारी चीज़ें सर से बात करते हैं। सर, आपका हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है।
देखिए, पहले तो मैं धन्यवाद आप लोगों को दूंगा कि आप लोग युवा हैं और मैं बिरहा संघ का राष्ट्रीय प्रेसिडेंट हूँ।
जी। जी जी।
तो मैंने तो अपने जीवन में लड़ाई कलाकारों के लिए खड़ी किया कि कलाकारों का जो संवैधानिक अधिकार है, उत्तर प्रदेश और बिहार की और बहुत सारे प्रदेशों की सरकारों ने नहीं सोच पाया।
जी जी। जी जी। जी जी।
लेकिन जब 2012 में मैं बिरहा संघ का प्रेसिडेंट बना तो मैंने लाखों कलाकारों को इसमें जोड़ा और जोड़ करके इन कलाकारों को मैंने बताया कि आपका कौन कौन सा ऐसा अधिकार है कि जिस अधिकार को आज तक सरकार ने आपको नहीं दे पाई।
जी। जी। जी जी।
तो मैंने कलाकारों को जागरूक किया, कलाकारों को समझाया, बड़े पैमाने पर कलाकार जुटे भी। मैंने पिछली गवर्नमेंट में माननीय अखिलेश यादव जी को भी पत्र दिया और मैंने अपनी मांग मांगा कि कलाकार समाज का एक रीढ़ है।
जी। जी जी।
कलाकार अपने गीत और संगीत के माध्यम से समाज को जगाता है, समाज को समझाता है, समाज को जोड़ता है।
जी जी। जी।
लेकिन किसी सरकार ने अब तक कलाकारों की समस्याओं पर कभी कोई ध्यान नहीं दिया है और ना ही कलाकारों के लिए कोई योजना उन्होंने तैयार किया।
ध्यान नहीं दिया। जी जी।
कलाकार जब इस देश में चुनाव आता है तो उस समय कलाकारों की ज़रूरत पड़ती है।
जी। जी जी।
कलाकार मंच पर जाते हैं, नेता की बात करते हैं, फिर पब्लिक बटोरते हैं। जब नेताजी आते हैं तो कलाकारों को जैसे सफाई कर्मी झाड़ू लेकर झाड़ता वैसे मंच से कलाकारों को भगा दिया जाता है।
जी जी जी।
तो ये चीज़ मुझे बड़ी नागवार लगती थी कि कलाकार अगर समाज का एक रीढ़ है, समाज का ज़रूरतमंद वर्ग है, तो कलाकारों की इतनी अवहेलना, जैसे पत्रकार हैं, पत्रकारों का कहीं ना कहीं सरकार उनकी व्यवस्था कर दिया है, ट्रेन रेलवे में उनको आरक्षित किया है, परिवहन में उसको किया है, हर तरह से पत्रकारों के लिए व्यवस्था कर दिया है।
जी। जी जी सर। व्यवस्था कर दिया गया है।
लेकिन कलाकार हो, पत्रकार हो, गीतकार हो, संगीतकार हो, ये जितनी कार हैं ये सरकार के एक इंगिल हैं, सरकार के रीढ़ हैं, क्योंकि सरकार इनके बिना चल नहीं सकती।
जी। जी। जी।
कलाकार सरकार की हर योजनाओं को अपने गीत संगीत के माध्यम से आम जनमानस तक पहुंचाते हैं, जनमानस तक पहुंचा के सरकार की नीतियों को बताते हैं, समझाते हैं, तब सरकार की योजना ग्राम अंचल तक पहुंच पाती है।
जी।
तो सरकार के लिए कलाकार अगर इतनी महत्वपूर्ण हैं तो कलाकारों के लिए जो संवैधानिक रूल है, जैसे दक्षिण भारत में बहुत सारे प्रदेशों में वहाँ के कलाकारों को साढ़े चार हज़ार पेंशन भत्ता और भी सारी सुविधाएं वहाँ की सरकारें दे रही हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश और बिहार में, आपके इसी हरियाणा में, पंजाब में, दिल्ली में वहाँ की सरकारें नहीं दे रही है। इसलिए नहीं दे रही है, मैंने कलाकारों को भी बताया है कि यहाँ के कलाकार एक नहीं हैं। यहाँ के कलाकार, सरकार की स्थिति ये है कि जब आप अपनी बात को सुगमता पूर्वक रखेंगे, मजबूती से रखेंगे, आंदोलन करके रखेंगे, तो आपकी बात को सरकार मानेगी, क्योंकि सरकार तब तक सबकी बात मानती है कि जब तक सरकार सत्ता में न हो।
जी। जी। जी जी सही।
और जब वो व्यक्ति सत्ता में बैठता है तो फिर वो गूंगा भी हो जाता है, अंधा भी हो जाता है और बहरा भी हो जाता है।
जी।
तो अंगे गुंगे बहरे को समझाने के लिए आंदोलन की जरूरत पड़ती है।
जी।
यहाँ के कलाकार न एक हो पाए, न आंदोलन कर पाए और न ही यहाँ के कलाकार अपने अधिकार को ले पाए।
ले पाया।
तो मैं प्रयास कर रहा हूँ इस चीज़ पर कि कलाकारों को समझा के जो व्यवस्था, जो संवैधानिक अधिकार है कलाकारों का, कलाकार खड़े होकर के अगर मजबूती से इस चीज़ को मांगेंगे तो निश्चित रूप से सरकार को झुकना पड़ेगा और कलाकारों की जो व्यवस्था है ये कलाकारों को देना पड़ेगा सरकार को।
जैसा कि दोस्तों आप ये सोच रहे होंगे कि इतनी अच्छी बात कर रहे हैं सर, कलाकार कलाकारों की बात कर रहे हैं। पहले तो हम सर का नाम बता देंगे और बताऊंगा नहीं, सर चाहते हैं कि खुद अपना सर अपना हमारे दर्शकों को अपना परिचय बताएं थोड़ा सा।
देखिए, मेरा नाम है राजकुमार यादव।
जी।
यादव तो कहता हूँ मैं, तो बुद्ध का पुजारी हूँ, लेकिन चूंकि इस देश में एक जाति प्रथा है और जाति से व्यक्ति की पहचान इन लोगों ने बनाया है, वैसे भी हम जात पात मानते नहीं, लेकिन नाम राजकुमार यादव है मेरा और पेशे से किसान भी हूँ, अनाथ आश्रम चलाया हूँ, सरकार उसमें भी करीब तीन करोड़ घूंट के बैठ गई है, आज भी चलता है।
जी। जी जी।
और यही समाज सेवा में और बाबा साहब के मिशन के लिए मैं इस समय चलता हूँ।
जी जी। तो अब जैसे बता रहे थे कि कलाकारों की बात कर रहे हैं आप, तो हम ये चाहेंगे कि मान लीजिए सपोज करते हैं ये वीडियो हमारे पास उनके पास पहुंच जाए जो हमारे देश के मालिक हैं, तो कलाकारों के लिए आप क्या मांग करना चाहते हैं?
कलाकारों के लिए मेरी सात मांगे हैं।
जी।
पहली मांग मेरी ये थी जो मैंने माननीय मुख्यमंत्री जब थे माननीय अखिलेश यादव जी, उनको भी दिया, जोगी जी को भी मैंने उस लेटर को दिया, जोगी जी को और माननीय प्रधानमंत्री जी को मैंने दोनों लोगों को लेटर भी लिखा इस कोरोना काल में भी कि आपने देश के सभी लोगों पर कहीं ना कहीं कोई व्यवस्था बनाया, लेकिन कलाकारों की तरफ आपका ध्यान नहीं है और कलाकारों की भी व्यवस्था करने का आप लोग प्रयास करें। अब तक इन लोगों की ओर से तो कोई जवाब नहीं मिला है, लेकिन जो मेरी मांग है कलाकारों के लिए, मैंने अपनी मांग में ये दिया था कि सबसे पहली मांग मेरी है कि कलाकार अदर जनपदों में कहीं भी अपना कार्यक्रम करने जाता है, किसी समस्या में अगर है तो अगर अपनी बात थाने चौकी पर कहता है तो एक ऐसा आईजी निदेशालय से लेटर जारी करवा दिए जाएं कि कलाकार की बात थाने और चौकी पर दरोगा इज्जत से सुने और उस पर तुरंत कार्रवाई करे। क्योंकि बनारस कलाकार आजमगढ़ में गोरखपुर में जाते हैं, वहाँ पता चला कि रात भर कोई गवा लिया, उनको पैसे नहीं दिया। अब उस समय वो कलाकार बेचारा कहाँ जाए। थाने पर जब जाते हैं, चौकी पर जाते हैं तो दरोगा जी कहते हैं क्या मुझसे पूछ के कार्यक्रम करने आए थे। तो ऐसी स्थिति आती है। तो मैंने इसलिए पहली मांग ये रखा। दूसरी मांग मेरी थी कि कलाकारों को ट्रेन में आरक्षित कोटा उपलब्ध कराया जाए, क्योंकि कलाकार जब अपने ज़िले से बाहर जैसे दिल्ली, बम्बई, कलकत्ता जैसी शहरों में जब कार्यक्रम करने जाता है तो उसको टिकट नहीं मिलते और उस दशा में इमरजेंसी में जाने में पता चला कहीं हारमोनिया छूट गई, ढोलक फूट गई, बैग कहीं उधर गया, इस दशा में से भी कलाकारों को गुजरना पड़ता है। तो मैंने ट्रेन में आरक्षित कोटा मांगा कि कलाकारों के लिए आरक्षित सीटें कर दिया जाए कि कलाकार कम से कम किसी भी समय अपनी सीट आरक्षित करा के अपने उस स्थान तक पहुंच सके सुरक्षित। तीसरी मांग मेरी थी कि कलाकारों को कम से कम साढ़े चार हज़ार रुपया महीना पेंशन भत्ता, उसमें चाहे गाने वाला हो, बजाने वाला हो, लेखनी करने वाला हो, माने संगीत क्षेत्र से जो भी जुड़ा है, सबको साढ़े चार हज़ार रुपया महीना पेंशन भत्ता, ये नियम है। दक्षिण भारत की सरकारें दे रही हैं, लेकिन यहाँ की सरकार सोई हुई है क्योंकि यहाँ के कलाकार नहीं जगे हैं, तो सरकार भी सोई है। मेरी चौथी मांग थी कि कलाकार के साथ साथ कलाकार उसके बीवी बच्चे अगर भयंकर रोग से ग्रसित है, लाइलाज बीमारी से अगर उनके पास है तो उनके समुचित इलाज की व्यवस्था सरकार करे। कलाकार का बच्चा अगर प्रतिभाशाली है तो उस बच्चे को कॉलेज में या स्कूल में पढ़ाने की पूरी व्यवस्था सरकार करे। उसके बाद मेरी मांग थी परिवहन में कि कलाकार अगर सामाजिक समाज का रीढ़ है और समाज के लिए अपने गीत संगीत के माध्यम से समाज को जोड़ने का काम अगर कलाकार करता है तो मैं जानता हूं कि परिवहन यात्रा में कम से कम 50 परसेंट किराए में छूट होना चाहिए। दो मैंने इस बात को कहा था, अखिलेश भैया जी से मेरी बात भी कई बार बातें हुई, लेकिन जब लास्ट बात मेरी हुई तो उन्होंने, मैं उनको धन्यवाद दूंगा सरकार तो उनकी नहीं है, लेकिन उन्होंने ये कहा था कि मैं परिवहन यात्रा में उत्तर प्रदेश के पूरे किसानों को पूरा फ्री कर दूंगा। आप पचास परसेंट की बात कर रहे हो, मैं पूरा फ्री कर दूंगा, लेकिन मेरी सरकार अब बनने दीजिए। तो मैंने उनसे कहा था कि सर मेरी मांगों को अपने मैनिफेस्टो में आप दाखिल कर लीजिए, अपने मांग पत्र में, ताकि कलाकारों को भरोसा बने।
जी। भरोसा बने।
तो उन्होंने कहा कि इसका मतलब कि आपको मेरे ऊपर भरोसा नहीं है, कोई ज़रूरी नहीं है कि मैं जो मैनिफेस्टो में अपने अगर इसको लिख लूँ और सरकार बनने के बाद न दूँ तब आप मेरा क्या करेंगे।
नहीं है जी। जी।
मैं कहा नहीं सर भरोसा है, लेकिन कलाकारों का हौसला बढ़ जाता। तो कहे कि ऐसी बात नहीं है, सरकार बनेगी तो आपकी जितनी भी मांग है रेलवे की मांग मैं पूरी नहीं कर सकता, रेलवे में आरक्षित कोटा आपको नहीं दे सकता, इसलिए कि ये सेंट्रल गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है, रेलवे विभाग सेंट्रल गवर्नमेंट का होता है।
हौसला बढ़ जाता है। जी, जी।
बाकी जो आप मांगे हैं इस पर मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपकी सारी मांगों को मंगवाऊंगा और आपके साथ मैं सहयोग भी करूंगा।
जी, जी।